बच्चो ये है अ, अ से अदरक, अदरक को इंगलिश में जिंजर कहते हैं, जिंजर बोलो मेरे साथ अ से अदरक ये है बच्चो आ, बड़ा आ, बड़ा आ से आम, आम को इंगलिश में मेंगो कहते हैं बूलो मेरे साथ आ, आम ये है इ, छोटी इ, छोटी इ से इमली, इमली को इंगलिश में टैमारिंट कहते हैं बूलो मेरे साथ इ, इमली इ, ये है बड़ी इ, बड़ी इ से इक इक को इंगलिश में शूगर केन कहते हैं बोलो मेरे साथ इ, इक ये है बच्चों उ, छोटा उ, छोटा उ से उपवन, उपवन को इंगलिश में गार्डन कहते हैं, गार्डन बोलो मेरे साथ उ, उपवन बड़ा उ, बड़ा उ से उन, उन को इंगलिश में वूल कहते हैं, वूल मेरे साथ बोलो उ, उन बच्चों ये है री, री से रिशब रिशब को इंगलिश में बुल कहते हैं, बुल री, रिशब बच्चों ये है ए, छोटी ए, छोटी ए से एक एक को इंगलिश में वन कहते हैं, ए, एक ये है बच्चों ये, बड़ी ये, ए से एनक एनक को इंगलिश में ग्लासिज कहते हैं, ग्लासिज ए, एनक ओ, ये है छोटा ओ, छोटा ओ से ओस ओस को इंगलिश में ड्यू कहते हैं, ड्यू बोलो मेरे साथ ओ, ओस ये है बच्चों आओ, बड़ा आओ, आओ से आउरत आओरत को इंगलिश में वुमन कहते हैं, वुमन बोलो मेरे साथ ओ, ओ, ओरत ये है बच्चों अंक, ओ के उपर बिन्दी अंक अंक से अंक अंक को इंगलिश में नंबर कहते हैं, नंबर अंक से अंक ये है बच्चों अह अह से कोई शब्द शुरू नहीं होता ये शब्द के पीछे बिंदी के रूप में प्रियोग में आता है और अह की अवाज आती है जैसे की अतह नमह